वृद्ध महिला की पिटाई का वीडियो वायरल होने के बाद ढांढस बंधाने पहुंचे प्रभारी निरीक्षक। बाह कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत गांव भाऊपुरा में एक बहू के द्वारा अपनी सास को पीटने का मामला सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। मामले की जानकारी होते ही प्रभारी निरीक्षक विनोद कुमार पीड़ित वृद्ध महिला के घर भाऊपुरा पहुंचे, जहां उन्होंने पूरे मामले की जानकारी ली और वृद्ध महिला को अपने हाथों से खाना खिलाकर उसको ढांढस बंधाया और वृद्ध महिला से पिटाई की जानकारी लेने के उपरांत पीड़ित वृद्ध महिला ने उनसे साफ मना कर दिया कि मेरे साथ कोई भी मारपीट नहीं हुई है। वहीं ग्रामीणों से पूछताछ में बताया गया कि पीड़ित वृद्ध महिला का मानसिक संतुलन सही नहीं है। वह आए दिन घर से निकल जाती हैं और गांव में दो तीन दिन तक उनका कोई भी पता नहीं चलता है। इसके उपरांत जब वृद्ध महिला की नातिन बहू से बातचीत हुई तो उन्होंने बताया कि कई दिन तक उनकी जानकारी नहीं मिलने पर उन्हें गुस्सा आ गया था और उन्होंने आवेश में आकर यह कदम उठाया है। तदुपरांत उन्होंने प्रभारी निरीक्षक बाह से इस बात के लिए माफी भी मांगी है और भविष्य में ऐसा न करने की चेतावनी भी मिली है। वहीं चौकी प्रभारी जरार मनीष कुमार मौके पर पहुंचे हुए थे और उन्होंने वृद्ध महिला के परिवार को भविष्य में ऐसा न करने की हिदायत भी दी है। City Today Samachar, बुलंद भारत बुलंद खबर, नीरज धनगर की रिपोर्ट।
सास वगैरह सुखाने की।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम वीरेंद्र।
विजेंद्र जी, कल ही एक वीडियो वायरल हुआ है भाऊपुरा का, क्या कहना है उसके बारे में आपका?
हाँ जी। उसके बारे में तो ये कहना है कि जैसे ये डोकरी है जिन्हें फालस निकल गई है, फालस निकलने के कारण जिनका दिमाग का संतुलन सही नहीं है तो इधर उधर निकल जाते हैं, तो ढूंढ ढांड के बेचारी वो लाई काम करती हैं, वही सपेरते हैं। हालांकि में और कोई इसे सपेरने वाला नहीं है। वो लड़का है, वो गाड़ी फाड़ी चलाता है अपनी, तो दुपन पर रहता है, जब वो काम करते तो सफेद है, वही सपेर के लावते हैं। हार में निकल गई तो वही उठा के लाई, फिर जैसे कौन ने नवाया, किसने धुलाया इसे? हाँ, टट्टी पैसा वही डाल रही है, और कौन डालेगा इसकी, वही डाल रही है।
क्या नाम है आपका?
जयप्रकाश है साहब।
जयप्रकाश जी, कल एक ये मामला वीडियो वायरल हुआ है, क्या कहना चाहते हैं आप इसके बारे में?
साहब ऐसा है जो, जो डोकई है और इसकी बहू है, जो काफ़ी दिनों से तीन साल से इसके फालस का मरीज है और निकल जाती है, इधर निकल जाए खिसकती खिसकती चली जाती है। वो बेचारी खेतों में से गाय बिड़ार के आई थी, बड़े दिक्कत से आ रही, तो ये डोकरी अपने ला के खेत के बगल में बैठी थी, वहाँ से बड़े कर दिक्कत से उठा के लेके यहाँ अपने घेर में लेके आई। घेर में लेके आई तो उसने गुस्से में फिर इसमें दो एक चाटा आटा मार मार दिया है, बहुत सेवा कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है अच्छा परिवार है, कोई दिक्कत नहीं है साहब।
पुलिस ने क्या कार्रवाई की है इनके किसी परिवार पर?
जो वीडियो वायरल हुआ है उसके अनुसार पुलिस आई है। पुलिस ने यह बोला है कि आप ये डोकरी को परेशान करते हो। उस मौके पे देखा डोकरी ने कहा है मेरी कोई परेशानी नहीं है साहब, मैं आराम से रह रही हूँ।
City Today Samachar, बुलंद भारत, बुलंद खबर।